आज अंधेरी रात है, कल सवेरा होगा, रख अपने मेहनत पे भरोसा, इतिहास के पन्नों में नाम दर्ज तेरा भी होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दशरथ प्रधान और आप देख रहे हैं CHHOTANAGPUR LIVE। दोस्तों, बीते दिन दसवीं और बारहवीं साइंस का रिजल्ट जैक बोर्ड ने घोषित किया, तो हम पहुंच गए ऐसे बच्चों से मिलने के लिए जो अपने मेहनत से, अपने मेहनत के दम से कीर्तिमान हासिल किया है टॉपर बनने का। तो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, क्या नाम हुआ आपका?
Somay Soren,
अच्छा, सोमाई सोरेन जी हमसे जुड़े जुड़े हुए हैं। उनको बता दें आपको बानवे दशमलव दो शून्य प्रतिशत अंक हासिल हुआ है। आप कौन सा स्कूल में पढ़े हैं?
academic English high school.
अच्छा, तो ये हो गया इनका छोटा सा इंटरव्यू। अब आपसे जो ट्रेडिशनल सवालें होती है जो पूछते हैं हम, कि आप अपना सफलता का श्रेय किसे देना चाहते हैं?
मैं अपना सफलता का श्रेय अपने ट्यूशन टीचर घनश्याम महतो को देना चाहता हूँ।
आपका जो संघर्ष रहा बानवे दशमलव दो शून्य मार्क्स लाने का, ये संघर्ष के पीछे आपका अहम योगदान किसका रहा? मतलब आपके घर में हो या फिर आपके बाहर कोई भाई हो, किसने आपको बहुत ज़्यादा हेल्प किया आपके इस जर्नी में?
मेरे दीदी ने।
आपके आपके दीदी ने।
यस सर।
आपके दीदी कहाँ से पढ़े हैं?
वो भी वहीं पर एकेडमिक इंग्लिश हाई स्कूल में ही पढ़े हैं।
अच्छा, तो आप अपने जीवन में क्या हासिल करना चाहते हैं?
मैं आगे चलकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ।
अच्छा, आप डॉक्टर बनना चाहते हैं। पापा आपके क्या करते हैं?
पापा एक किसान हैं।
अच्छा, जिस तरह परिवेश है आपका, काफ़ी लोअर मिडिल क्लास से आप बिलोंग करते हैं, पापा बहुत ज़्यादा मेहनती होंगे, बहुत मेहनत करके आपको पढ़ा रहे होंगे, आपका परिवार का भरण पोषण कर रहे होंगे। आप उनका उनका सपना क्या है आपको लेके?
उनका सपना है कि आगे चलकर फिर उसको जो मेहनत उसने मेरे ऊपर मतलब यह किए हैं, मतलब सोचे हैं कि आगे चलकर कुछ बनेंगे तो उसका सपना हम पूरा करेंगे।
आप अपना सपना पूरा करना चाहेंगे। आपका एकेडमिक बैकग्राउंड कैसा था? मतलब आप बचपन से पढ़ाई में आपका बहुत रुचि था, बचपन से आप अच्छे नंबर मार्क्स लाते थे, या फिर ऐसा कुछ हुआ कि आपको लगा कि नहीं मुझे दसवीं में अच्छा नंबर लाना है और एक कीर्तिमान हासिल करना है?
नहीं, हमको बचपन से ही पढ़ने में बहुत रुचि था। उसी
और कितना घंटे की आपकी पढ़ाई की शेड्यूल थी?
लगभग तीन चार घंटा, मतलब उतना ज़्यादा देर नहीं पढ़ते थे, मतलब सटीक पढ़ते थे।
अच्छा, कम पढ़ाई करते थे, लेकिन आप सटीक पढ़ाई करते थे, जितनी ज़रूरत होती उस उतने ही पढ़ाई करते थे।
यस।
और आपका किताबें, जैसे कि आपने कुछ गेस पेपर का हेल्प लिया था या फिर आपने कैसे तैयारियां की, पिछले तीन चार महीनों का आपका रणनीति क्या था? जो इस साल के बच्चे अगले साल जो दसवीं का परीक्षा देंगे उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, बहुत हेल्पफुल रहेगा, उनके लिए आप क्या बोलना चाहेंगे? किस तरह वो तैयारियां करें, किस तरह उनका जो गेस पेपर क्या तरह का इस्तेमाल करे और किस तरह वो एग्जाम के पूर्व दो तीन महीने से वो तैयारी करे?
मैंने तो सबसे पहले मतलब वो क्वेश्चन बैंक पहले जो पहले आता था वो सबको मैंने देखा कि कौन कौन सा क्वेश्चन सब रिपीट हो रहा तो उसको हम देखे फिर जो गेस पेपर सब आता है जो बर्मा का कुछ भी तो हम वो सबको देख के तैयारी वैसे ही किए। तो मतलब उसी से मतलब लगभग एट्टी परसेंट तक तो आया ही था।
अच्छा, उसी से 80 परसेंट बेटा क्वेश्चन बैंक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहता है कि कोई भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए बीते सालों का सवालों को जानने के लिए। आप हमारे दर्शक को क्या बोलना चाहेंगे? CHHOTANAGPUR LIVE के जो जितने भी दर्शक हैं, इसमें कई सारे स्टूडेंट्स भी हैं जो हो सके अगले दो साल या अगले साल भी वो परीक्षा में परीक्षा में शामिल होंगे, तो उनको लेके आप क्या संदेश देना चाहते हैं? क्या एक छोटा सा संदेश रहेगा कि हाँ, आप इस तरह सक्सेस हासिल कर सकते हैं?
हम चाह रहे हैं कि वो भी मेहनत करे और मतलब सटीक पढ़े। ज़्यादा देर पढ़ना ज़रूरी नहीं है मतलब वो सटीक पढ़ना ज़रूरी है तो वही हम सोच रहे हैं कि सटीक पढ़े।
इसके बाद आप क्या सोचे हैं? क्या आप जैसे कि आपने डॉक्टर बनने का आपने लक्ष्य ये किया है, निर्धारित किया निर्धारित किया है, तो आप इसके बाद कहाँ एडमिशन लेंगे, इसके बारे में क्या कुछ सोचा है?
इसके बारे में अभी तो नहीं सोचे हैं पिताजी रुकिए कहाँ पर एडमिशन कर रहे हैं।
अच्छा, तो बहुत बहुत धन्यवाद सोमाई सोरेन जी हमारे चैनल से जुड़ने के लिए और हमारे जो दर्शक हैं उनको बताने के लिए आपका संघर्ष का कहानी।